नमस्कार दोस्तों मेरे नमस्त दीप राप सभी का दीप टेक्निकल में स्वागत दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करने में वट्सप के नए अपडेट के बारे में अब आपको जान लेना बहुत जुरूरी है क्योंकि यहाँ पर आप सुभी को पते कि WhatsApp अब बिल्कुल भी स्क्योर नहीं रहा क्योंकि आपका जितने भी personal data अब आपका किसी के साथ भी share हो सकता है या फिर आपका जो personal data कोई भी अब असानी से चेक कर सकता है तो दोस्तों यहाँ पर अगर अभी तक आपने WhatsApp की पूरी information नहीं ली तो आप इस वीडियो को complete देखना इस वीडियो मैं आपको completely बताऊंगा कि आपकी इस तरह से WhatsApp पर secure है या नहीं है तो दोस्तों यहाँ पर शुरू करते हैं या फिर आपकी जो जितनी भी personal detail है वहां से आप असानी से receive भी कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप सोभी को पता है कि WhatsApp ऐसा secure application थी जिसमें आपको बिल्कुल ब्रोसा था जिससे आप किसी को भी असानी से chat कर सकते थी या फिर बाते कर सकते थी दोस्तों यहाँ पर आप बिल्कुल भी secure नहीं रहा और आपकी जितनी भी information से अब किसी के साथ भी असानी से share हो सकते क्योंकि दोस्तों यहाँ पर WhatsApp ने एक नई policy जारी किया है जिसमें यहाँ पर अगर आप यहाँ पर इन policy को agree नहीं करें तो यहाँ पर आपकी जितनी भी personal information से है वो Instagram और Facebook के साथ share करेंगी जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपकी जितनी personal chat या personal information है वो Facebook पर भी आपके available होगी या फिर Instagram पर बढ़ी असानी से share कर दी जाएगी जिसमें दोस्तों यहाँ पर अब आप WhatsApp का use नहीं कर सकते और यहाँ पर अगर आप WhatsApp का use करते तो यहाँ पर आपको agree करना होगा और आपकी जितनी भी information है वो Facebook के साथ share की जागे लिए दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करें वाले साथ में एक नई application के बारे में जिसका नाव है signal application तो दोस्तों यहाँ पर सिगनल एप्लिकेशन सिर्फ 19 दिनों के इंदर 10 million यानि एक करोड लोगों ने अभी तक इसको कल डाउनोड कर लिया और दूसरी सिगनल एप में आप अपने जितनी भी information नहीं यहाँ पर आप विश्वास नहीं है यावर वटसप पर आप चैट नहीं करते हैं सिगनल एप को यूज कर सकते हैं और यहाँ पर इंडिया में भी अभी तक इसको सबसे तेजी से डाउनोड किया जा रहा है तो दोस्ति यहाँ पर अगर अभी तक आपने signal app को use करके नहीं देखा तो आप उसे use करके देख सकते हैं और आपको सभी सभी सारी information यहाँ पर मिल जाएगी तो दोस्ती यहाँ पर सबसे पहले आपको करने क्या कि आपको अपने google play store में जाना है play store में या फिर आपको apple के app store में जाना है वहाँ पर आपको सिगनल एप सर्च करना है जिसके बाद दोस्ती यहाँ पर आप असानी से उसे डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्ती यहाँ पर आपको signal app कैसा लगा तो उसके बारे में हम comment box में जरूर बताना और आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को subscribe करना तो मिलते हैं next नए वीडियो में ओके बाई टाटा